Hello friends, welcome to Swarnim's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं SOOJI PIZZA। ये पिज़्ज़ा दिखने में जितना टेस्टी लग रहा है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है और यह एकदम फटाफट भी बन जाता है और इसमें मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगती है। तो ठीक है, अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। पिज़्ज़ा बनाने के लिए हम एक कप सूजी लेंगे और उसे मिक्सर जार में डाल देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच baking powder डालेंगे। इसके बाद हम इसमें वन फोर्थ चम्मच baking soda डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। अब हम इसे ग्राइंड करके फाइन पाउडर बना लेंगे। देखिए हमारा फाइन पाउडर बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसमें एक चम्मच शक्कर डालेंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें दही डालेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। दही का यहाँ कोई माप नहीं है, इसे हम अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार ही लेंगे और एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। डो, हमारा डो ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, क्योंकि सूजी होती है वो पानी सोखती है और वो अपने आप टाइट हो जाती है, इसलिए हमें ये ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है। देखिए हमारा जो डो है वो बनके तैयार हो गया है। अब हम इस डो को 15 मिनट्स के लिए ढक के रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे 15 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम डो को चेक कर लेते हैं। ये अच्छा सा सॉफ्ट डो हो गया है। अब हम इसमें हल्का सा घी लेके इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे, जिससे हमारा डो है वो सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इस डो में हल्का सा लोच लगाएंगे और इससे हम दो लोइयाँ तैयार कर लेंगे। ये पिज़्ज़ा सूजी का बना होने के कारण न तो ये हमें नुकसान करता है और यह बहुत ही crispy और टेस्टी भी बनता है। देखिए हमारी दोनों लोइयाँ तैयार हो चुकी है। अब हम इसे जिस तरह हम रोटी बेलते हैं उसी तरह हम चकला लेंगे और उस पर थोड़ी सी सूखी सूजी डालेंगे। उसके बाद जो लोई हमने तैयार की थी उसे उसके ऊपर रखकर जिस तरह हम रोटी बेलते हैं उसी तरह हम इसे बेल देंगे। यहाँ हमें ये बात ध्यान में रखनी है कि हम इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, हमें इसे थोड़ा मोटा ही रखना है।
अब हम एक पैन लेंगे और गैस की फ्लेम ऑन करेंगे। अब उस पर हल्का सा घी या बटर लगाकर उस पैन को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और जो रोटी हमने बेली थी वो इस पर डाल देंगे। अब हम इसे एक तरफ से दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे अच्छे से सेकेंगे। दो से तीन मिनट बाद हम इसे पलट देंगे और गैस बंद कर देंगे। अब हम अपने पिज़्ज़ा की टॉपिंग शुरू करेंगे। यहाँ हमें ये ध्यान रखना है कि गैस ऑफ करके ही हम अपनी पिज़्ज़ा की टॉपिंग करेंगे। सबसे पहले हम इस पे लगाएंगे pizza sauce. यहाँ पे हमने दो चम्मच pizza sauce में एक चम्मच tomato केचप भी मिला लिया है, जिससे कि इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। उसे हम अच्छे से पूरी जो पिज़्ज़ा है उस पर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और उसके बाद हम जो चीज़ है उसके ऊपर फैला देंगे। यहाँ पे मैंने प्रोस्टेट चीज़ ली है, आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं। मोज़रेला चीज़ से यह ज़्यादा चीज़ी बनेगा। यहाँ पे मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं थी मोज़रेला, इसलिए मैंने प्रोस्टेट चीज़ का ही इस्तेमाल किया है। उसे हम अच्छे से पूरे पिज़्ज़ा पर चीज़ को फैला देंगे। अब हम इसके ऊपर छोटी कटी हुई capsicum, छोटे कटे हुए tomato एंड छोटे कटे हुए onion हैं उसे अच्छे से फैला देंगे और उसके बाद हम उसमें sweet corn है वो भी उसके ऊपर टॉपिंग कर देंगे। इस तरह हमारा जो पिज़्ज़ा है वो हम इन सभी चीज़ों से अच्छे से टॉपिंग कर देंगे। देखिए हमारा जो पिज़्ज़ा है वो अच्छे से टॉपिंग हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और उसके चारों तरफ, पिज़्ज़ा के चारों तरफ हम घी लगाएंगे और इसे हम पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा SOOJI PIZZA बनके एकदम तैयार हो गया है। अब हम इसके ऊपर oregano और chili flax स्प्रिंकल कर लेंगे और इसे सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप ये SOOJI PIZZA की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये कैसी बनी। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय, thank you.